नमस्कार, bihar एसआई का मॉडल सेट ये दूसरा है Kiran Publication का। फर्स्ट वीडियो अपलोड हो चुका है, ये प्रैक्टिस सेट टू है। अगर आप फर्स्ट नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर देख सकते हैं। चलिए देरी ना करते हुए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं और आज का टेस्ट लगाते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि शंकराचार्य ने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का प्रचार किया था? किसका प्रचार किया था वो? फर्स्ट है द्वैत, दूसरा है अद्वैत, तीसरा है विशिष्टाद्वैत और चौथा है लिंगायतवाद का। तो किसका किया था? तो अद्वैतवाद का किया था। किसका किया था? अद्वैतवाद का किया था। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये जो बनाया गया था ये कृष्णा प्रथम के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? कृष्णा प्रथम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 1826 में सर्वप्रथम हड़प्पा के संबंध में किसने उल्लेख किया? किसने उल्लेख किया था? तो ये चार्ल्स मेसन ने किया था, चार्ल्स मेसन ने किया था। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? ये सभी को पता होना चाहिए, बहादुर शाह द्वितीय था। कौन था? बहादुर शाह द्वितीय था। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में पहली ट्रेन अठारह सौ तिरपन में बंबई से कहाँ के लिए चली थी? थाने के लिए। तो इसका आंसर क्या होगा? एक हो जाएगा, थाने की ओर। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, दिल्ली के नज़दीक किस ऐतिहासिक साइट पर 8 जून अठारह सौ सत्तावन को भारतीय सिपाहियों को हार मिली थी? तो कहाँ मिला था ये? ये बदली की सराय में मिला था, बदली की सराय में मिला था। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब की गई? तो कब की गई ये सभी को पता होगा, 1600 ईस्वी में किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, अठारह सौ सत्तावन में स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ब्रिटिश सरकार ने दृढ़ीकृत दिल्ली शहर को जब्त कर लिया। सितंबर अठारह सौ सत्तावन में उन्होंने शहर के एक दरवाजे को जला दिया और दिल्ली में प्रवेश किया। वह कौन सा दरवाजा था? तो वो कौन सा दरवाजा था भाई? लाहौरी दरवाजा, कश्मीरी दरवाजा, तुर्कमान दरवाजा और दिल्ली दरवाजा। कौन था? तो ये जो था ये कश्मीरी दरवाजा था। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन से पोर्ट ब्लेयर अंडमान की सेलुलर जेल का एक प्रसिद्ध निवासी था? निवासी मतलब जो उनका वहां पे जेल हुआ था, तो किसका हुआ था? आप लोगों को पता होना चाहिए, दामोदर सावरकर का हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा असम के लोगों का पर्व नृत्य है? कौन सा है? तो ये बिहू है, पता होना चाहिए, बिहू वहां का है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, द स्पिरिट ऑफ लॉज लिखी गई है, कौन लिखा है भाई? द स्पिरिट ऑफ लॉज, तो ये मोंटेस्क्यू लिखा है, मोंटेस्क्यू का ये लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, जोसेफ स्टालिन किस देश के अग्रणी समानवाद के नेता थे? कहाँ के थे? तो ये सोवियत संघ के थे। कहाँ के थे? सोवियत संघ के थे, याद रहेगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल में हुआ था? तो किसका हुआ था? तो ये है एन संजीव रेड्डी, संजीवा रेड्डी, ठीक है, इनका कार्यकाल के दौरान ही मृत्यु हो गया था। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जम्मू कश्मीर राज्य के लिए विशेष दर्जा देता है? तो कौन सा देता है? तो अनुच्छेद 370 आप लोग को पता होगा। अगली क्वेश्चन की बात करते हैं, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आपातकाल लागू किया गया था, नए चुनाव हुए थे और जनता पार्टी को निर्वाचित किया गया था? तो वो कौन सा चुनाव था, कौन सा पंचवर्षीय योजना था? तो ये जो था ये पांचवी पंचवर्षीय योजना था, ठीक है। अगली क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय संविधान है कैसा है भाई भारतीय संविधान? तो ये जो है ये आंशिक रूप से कठोर और आंशिक रूप से परिवर्तनशील, ठीक है, ना तो कठोर और ना तो परिवर्तनशील ये नहीं होगा, ना और कठोर ये नहीं होगा, स्थिति के अनुरूप पर ये भी नहीं होगा। तो आंशिक रूप से कठोर, आंशिक रूप से परिवर्तनशील। जो लोग हमारे वीडियो पर नए वीडियो नए देख रहे हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर ले, अगर वीडियो पसंद आए तो एक एक लाइक जरूर करें। अगर कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। ये किरण पब्लिकेशन का 33 सेट प्रैक्टिस है जो कि पूरे के पूरे 20 से 25 दिन में ख़त्म कर दिया जाएगा। उसके बाद आपका जो भी होगा, जैसे एडुटेरिया का बिहार एसआई का टेस्ट सीरीज होगा तो वो चालू होगा। तो जो लोग नए हैं चैनल को से जुड़िए और ऐसे ही टेस्ट लगाते रहे। आगे क्या बोल रहा है, राष्ट्रपति द्वारा दो व्यक्ति को लोकसभा के सदस्य के रूप में किसके प्रतिनिधित्व के लिए नामित किया जाता है? तो ये दो जो हैं एंग्लो इंडियन है, याद रहेगा।
अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, संविधान सभा का मसौदा तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये कौन थे? बी आर अंबेडकर थे। कौन थे? बी आर अंबेडकर थे। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, सरकार द्वारा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का गैर परिवर्तन करने की स्थिति में भारतीय नागरिक किसकी शरण लेता है? तो किसका शरण लेता है बताइएगा, किसका शरण लेता है? नहीं पता? ये सब में से कोई नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, ये सब गलत है, ठीक है, इसका शरण नहीं लेता है। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये तो सभी लोगों को पता होगा कि लोकसभा के अध्यक्ष ही अध्यक्षता करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किसने लोकतंत्र की ऐसी व्याख्या की लोगों का, लोगों द्वारा और लोगों के लिए शासन? ये जो था ये अब्राहम लिंकन का था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला 22 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, 1980 में किस देश ने श्वेत अल्पसंख्यक शासक शासन से स्वतंत्रता प्राप्त किया? तो कौन सा था? तो ये जिम्बाब्वे था। कौन था? जिम्बाब्वे था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रजातंत्र के विरुद्ध कौन सा वैध तर्क नहीं है? कौन सा वैध तर्क नहीं है? तो इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा देश सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के अनुसरण नहीं करता? तो कौन सा नहीं करता? तो इसका कोई नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, सभी लोग करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो ये सभी लोगों को पता होगा कि बृहस्पति है, ठीक है। अगला क्वेश्चन 26 नंबर क्वेश्चन, 26 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, दो सागरों को जोड़ने वाले जल के एक संकीर्ण विस्तार को क्या कहा जाता है? तो इसको क्या कहा जाता है? जलडमरू कहा जाता है, जो कि बीच दोनों तरफ पहाड़ और बीच से जो पानी का वो बहाव होता है उसी को जलडमरू कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, सूर्य में ऊर्जा का उत्पादन करने की प्रक्रिया का नाम है, क्या नाम है भाई? तो नाभिकीय संलयन है, ठीक है, याद रखिएगा। बहुत लोग विखंडन लगा देते हैं, नहीं होगा, नाभिकीय संलयन होगा।
अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य सीमा पर नहीं है? कौन सा भारतीय राज्य सीमा पे नहीं है? तो याद रखिएगा कि गुजरात समुद्र के सीमा पे है, राजस्थान है, पंजाब है। तो ये सब गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ नहीं पूछ रहा है, तो मध्य प्रदेश नहीं होगा, क्योंकि मध्य प्रदेश क्या है कि ये भारत का अगर नक्शा हम बनाएं तो यहाँ मध्य प्रदेश बीच में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारतीय राज्य जिसकी साक्षरता दर उच्चतम है, मतलब सबसे ज्यादा साक्षर लोग कहाँ हैं? तो केरल में है। कहाँ है? केरल में है। अगला क्वेश्चन, अक्टूबर से नवंबर माह के दौरान तमिलनाडु के पूर्वी तट पर होने वाली वर्षा का कारण है, क्या कारण है भाई? तो ये शीतकालीन मानसून है, शीतकालीन मानसून है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है? कह रहा है कि अंतर सॉरी अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो किस वर्ष हुआ था? तो ये उन्नीस सौ बानवे के वर्ष हुआ था। इसको याद रखिए, रखने का तरीका है कि लगभग जो वीडियो देख रहे होंगे उनकी उम्र इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे के आसपास होगा, तो उन्नीस सौ बानवे याद रखिएगा अपने जन्मतिथि के हिसाब से, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, सिक्किम से गुजरने वाली अक्षांश रेखा डैश से गुजरती है, तो इन चारों में से और किस जगह से गुजरती है? तो वो राजस्थान से गुजरता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, शिव समुद्र किस नदी पर गठित एक द्वीप है? किस पे है? तो बहुत लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कृष्णा लगा देते हैं, जबकि कृष्णा नहीं है, कावेरी नदी पे है, ठीक है, कावेरी नदी पे। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सी पंचवर्षीय योजना की अवधि में भारत में आपातकालीन स्थिति घोषणा की गई और नए चुनाव किए गए? तो इससे पहले एक पंचवर्षीय योजना का क्वेश्चन हुआ था, उसमें भी पांचवी पंचवर्षीय योजना था, तो इसमें भी पंचवर्षीय योजना होगा, पंचवर्षीय योजना होगा पांचवी, ठीक है, पांचवी सी आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन है पैंतीस नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अर्थव्यवस्था में अति मुद्रा स्फीति का परिणाम होगा, कौन सा परिणाम होगा भाई? तो ये मुद्रा की कीमत की गिरावट, ठीक है, अर्थव्यवस्था में अति मुद्रा स्फीति का परिणाम होता है मुद्रा की कीमत में गिरावट, ठीक है। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु की मांग लगभग पूर्णतः बेलो चादर चदर चदार है, सॉरी बेलोचदार है। तो कौन सा है? तो आधारभूत खनन होगा। छत्तीस का क्या होगा? आधारभूत खनन होगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, वस्तु और सेवा कर जो भारत में शीघ्र ही शुरू किया जाने वाला है, जाने वाला है एक क्या है भाई, क्या है? तो ये जो है अप्रत्यक्ष कर है। कौन सा कर है? अप्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? प्रधानमंत्री जनधन योजना संबंधित है, किससे संबंधित है भाई? तो ये वित्तीय सेवा से, क्योंकि इसमें जनधन योजना के तहत सारे पूरे भारतीयों को हर व्यक्ति का अपना एक अकाउंट होना चाहिए, तो उसमें पैसे की लेन देन होगा तो वित्तीय सेवा होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि भारतीय जनसंख्या का बड़ा हिस्सा कार्य कार्यरत है, कहाँ है? तो ये कृषि में कार्यरत है। मतलब पूरे भारत की जनसंख्या जितनी है उसका आधा से अधिक जो लोग हैं वो कृषि में कार्यरत हैं। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था में कौन सा क्षेत्र बचत में सबसे अधिक योगदान देता है? तो बचाता कौन है पैसे को? तो वो घरेलू, घरेलू जो इनकम होता है उसमें बचत होता है। निम्नलिखित अगला क्वेश्चन है, भारत में वित्तीय नीति बनाने के लिए मुख्यतः कौन सी एजेंसी जिम्मेदार है? कौन सी एजेंसी जिम्मेदार है? तो ये वित्त मंत्रालय, ठीक है। अगला क्वेश्चन बयालीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत सरकार द्वारा हाल ही में बनाए गए मुद्रा बैंक का मुख्य कार्य क्या है? तो क्या मुख्य कार्य है भाई? तो सूक्ष्म उद्योगों को पुनर्वित्त उपलब्ध कराना। चार नंबर का जो है सूक्ष्म उद्योगों को पुनर्वित्त उपलब्ध कराना। तैतालीस नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहे हैं? नीचे भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित विभिन्न पहलुओं से संबंधित दरें लक्ष्य दिए गए हैं, इनमें से कौन से भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा तय नहीं किए जाते हैं? तो कौन सा नहीं तय किया जाता है भाई? ये होगा आपका एक तो रेपो दर और रिजर्व रेपो दर और दूसरा वित्तीय घाटा लक्ष्य, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दो नंबर हो जाएगा, एक और दो दोनों, ठीक है।
अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, दो, जब दो समांतर शीशे के सामने एक वस्तु रखी जाती है तो उसके कितने प्रतिबिंब बने, उत्पन्न होंगे या बनेंगे? तो याद रखिएगा, अगर दोनों दो समान शीशा बोल रहा है, हम लोग सैलून में जाते हैं तो सैलून में एक आगे शीशा होता है, एक पीछे शीशा होता है, और शीशे के अंदर हमारी परछाई दिखते जाती है पूरे लास्ट तक, तो इसमें क्या होगा कि अनंत बनेगा। ठीक है, कोई सीमा नहीं है कि कितना ब-, कितना बनेगा, कितना भी बन सकता है, तो अनंत होगा। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, पानी का क्वथनांक होता है, तो पानी का क्वथनांक कितना होता है भाई? तो 100 डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? 100 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, सॉरी, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, मृग तृष्ण क्या है? मृग तृष्ण क्या है? तो ये एक दृष्टि भ्रम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, एक लोहे का जहाज पानी में तैरता है पर लोहे की गेंद पानी में डूब जाती है, यह उदाहरण है, किसका उदाहरण है बताइए? तो ये आर्किमिडीज के नियम का उदाहरण है। ठीक है, अगला क्वेश्चन बात करते हैं। 48 नंबर का क्वेश्चन क्या कर रहा है, किस उपकरण में विद्युत चुंबकीय अधिष्ठापन का नियम प्रयोग नहीं होता है? याद रखिएगा, नहीं होता है, तो कौन सा है? तो विद्युत ओवन होता है, विद्युत ओवन। 3 नंबर आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, इसको थोड़ा छोटा करते हैं, ये फिगर वाला है। समान, समान भार वाले दो पत्थर एक इमारत की छत से फेंके जाते हैं, जैसे कि चित्र में दिखाया गया है। तो ये चित्र नीचे देख रहे हैं, एक ए और एक बी, एक ऊपर से बिग रहा है, एक नीचे बिग रहा है, समान बिग मतलब ऊपर नीचे करके बिग रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए की गति ऊर्जा अधिक होगी, बी की गति ऊर्जा अधिक होगी, ए बी की गति ऊर्जा समान होगी, या परिकलित नहीं किया जा सकता है। तो इसका क्या हो जाएगा? ए बी का गति का ऊर्जा जो है वो समान होगा, <coughs> सॉरी समान होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, सोडा जल डैश प्रकार के विलयन का एक उदाहरण है। किसका उदाहरण है? तो ये द्रव और गैस का उदाहरण है। सोडा जल बोल रहा है, सोडा वाटर जो होता है ना उसकी बात कर रहा है, तो द्रव और गैस दोनों का ये होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा लवण जल में अस्थाई स्थायी कठोरता के लिए उत्तरदायी है? तो कौन सा है? कैल्शियम सल्फेट है। कौन सा है? कैल्शियम सल्फेट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। साधारण नमक का रासायनिक सूत्र है, ये तो सभी लोगों को पता होगा, N A C I C L, N A C L. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि निम्नलिखित में से गैस की जोड़ी जिनका मिश्रण होना खदानों में ज़्यादातर विस्फोट होने का कारण है, तो कौन से कारण से खदान में विस्फोट होता है? तो ऑक्सीजन और एसिटिलीन, इसके कारण से <clears throat> मिश्रण होने के कारण से खदान में ज़्यादातर विस्फोट होता है, ऑक्सीजन और एसिटिलीन। अगला क्वेश्चन है, पीलिया इस अवयव का रोग का लक्षण है, किसमें है, किसमें होता है पीलिया रोग? यकृत में होता है। दूसरा ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है पचपन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, रिकेट्स बीमारी किसके अभाव से होती है? तो विटामिन डी के कमी से रिकेट्स रोग होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रकाश संश्लेषण किसका मुख्य कार्य है? प्रकाश संश्लेषण किसका मुख्य कार्य है? तो ये पत्ती से होता है। तो प्रकाश संश्लेषण का मुख्य कार्य पत्ती से होता है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सा एक प्राकृतिक रेशा नहीं है? प्राकृतिक रेशा नहीं है कौन सा? तो ये जूट हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही अगर वीडियो पसंद आए तो एक एक लाइक करते रहिएगा, आप लोग लाइक नहीं कर पाते हैं, एक एक लाइक कीजिएगा। टेस्ट वन Kiran Publication का अपलोड हो गया है, अगर नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है 58 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कौन सी बीमारी में कीटाणु के संपर्क में आने के बाद टीका दिया जाता है? तो कौन सा दिया जाता है? तो चेचक होगा। चेचक का जो होता है टीका, ऐसे भी चेचक अब हमारे भारत से खत्म होने वाला है, और खत्म होने की तिथि बताइए, या खत्म हो गया है तो उसकी तिथि बताइए कब तक का था, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी ऑटोमोबाइल गैस एक वायु प्रदूषक नहीं मानी जाती है? तो कौन सी नहीं मानी जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड, फर्स्ट नंबर का आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, एंटीबॉडीज जो हमारे शरीर को संक्रमणों से बचाते हैं वो किस प्रकार का यौगिक है? तो किस प्रकार का यौगिक है? तो ये प्रोटीन का यौगिक है।
अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला भी मैथ का क्वेश्चन है, तो मैथ का हम लोग ये करते हैं, आप लोग देख लीजिएगा मैथ का क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट इंग्लिश भी छोड़ देते हैं, एक इंग्लिश है, आप लोग देख लीजिएगा इसका लेके। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसका संबंध बिहार सोशलिस्ट पार्टी से नहीं था? तो किससे नहीं था? तो इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये सब लोग बिहार सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, उदयपुर अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, पिछली बार भी बिहार एसआई एग्जाम में पूछा गया था। अगर आपको नहीं पता होगा तो एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिएगा, उसमें पता चल जाएगा। उदयपुर अभ्यारण्य जो बहुत लोग राजस्थान मारे थे, ठीक है, तो ये पश्चिम चंपारण होगा। बहत्तर नंबर का क्वेश्चन, उदयपुर अभ्यारण्य बिहार के पश्चिमी चंपारण में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आर्कियन क्रम की आधारभूत चट्टानें बिहार के किस जिले में अवस्थित नहीं है? किस जिले में अवस्थित नहीं है? तो ये शेखपुरा जिला में अवस्थित नहीं है। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, बिहार में प्रेतशिला, रामशिला तथा जेठियन की पहाड़ी किस जिले में स्थित है? तो ये जो जिला है ये गया जिला है। किस जिला में है? प्रेतशिला जिला, सॉरी प्रेतशिला, रामशिला तथा जेठियन की पहाड़ी जो है गया जिला में है। अगला क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कौन सी एक सेव डॉक्यूमेंट कमांड है? तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो या एक्सेल हो, सेव करने का जो शॉर्टकट की है वो कंट्रोल प्लस एस होता है, आप लोग को पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रयोक्ता के नम, नामों को बुलाने के लिए ट्विटर में कौन सा संकेत इस्तेमाल किया जाता है? प्रयोक्ता का याद रखिएगा, हैशटैग नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन में दे रहा है हैशटैग है, डॉलर है और एट द रेट है। तो इसमें से अगर किसी को बुलाना हो, किसी से ये पूछना है तो एट द रेट का इस्तेमाल किया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, स्मार्टफोन में सामान्यतः प्रयोग किए जाने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है, क्या है? स्मार्टफोन में एंड्रॉयड है।
क्या है? एंड्रॉयड है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। 78 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि भारत में किस अनुसंधान केंद्र ने भारत की पहली अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल विकसित किया? कौन किया है? तो ये जो किया है डीआरडीओ ने किया है। इसकी स्थापना 1958 में किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा भारतीय सेना द्वारा विकसित रडार का नाम है? तो क्या नाम है भाई? तो उसका नाम इंद्र है। ठीक है, अगला क्वेश्चन बात करते हैं। डैश के पूर्व राष्ट्रपति रैमन मैग्सेसे के कार्यों को जारी रखने के लिए रैमन मैग्सेसे अवार्ड प्रदान किया जाता है। कहाँ पे प्रदान किया जाता है? तो ये फिलीपींस में प्रदान किया जाता है। एक भारतीय नागरिक को भी मिला था जो पत्रकार थे, उनका नाम आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या नाम था उनका। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। डॉक्टर एस राधाकृष्णन और डॉक्टर सी वी रमन के साथ डैश को उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से पुरस्कृत किया गया था। तो वो कौन थे? तो ये चक्रवर्ती गोपालाचारी थे। कौन थे? चक्रवर्ती गोपालाचारी। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। A thing of beauty is a joy for ever, यह पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति जो है ये जॉन किट्स की है। ठीक है, किनकी पंक्ति है? जॉन किट्स की। 83 नंबर क्वेश्चन पे आइए। 83 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? The story of my experiment with truth के लेखक कौन है? यहाँ पे हम लोग बहुत बार पढ़ते हैं माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, यहाँ पे दे दिया the story of my experiment with truth. तो ये जो है महात्मा गांधी की पंक्ति है। किसका पंक्ति है? महात्मा गांधी का। तो कंफ्यूजन नहीं होना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। एडवेंचर ऑफ शर्लोक होम्स किताब के लेखक कौन है? तो कौन है? अर्थर कोनन डॉयल। कौन है? अर्थर कोनन डॉयल। ठीक है, अगला नंबर पचासी नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है?
पचासी नंबर क्वेश्चन कर रहा है, शिक्षक दिवस किस दिन मनाया जाता है? बहुत ही आसान सवाल है, पाँच सितंबर को मनाया जाता है। अगला छियासी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न में किस दिन पृथ्वी दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस बीस अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो कहाँ है? जनेवा में है। कहाँ है? जनेवा में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, संयुक्त राष्ट्र के कितने प्रमुख अंग हैं? कितने प्रमुख अंग हैं? तो छह प्रमुख अंग हैं। ठीक है, डब्ल्यूटीओ का पूरा नाम क्या है? डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय पूछता है, डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय इसका भी जनेवा है। ठीक है, तो इसका भी क्या पूछ रहा है? फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो फुल फॉर्म क्या होगा? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, स्टोन वॉलिंग शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो स्टोन वॉलिंग ये क्रिकेट से संबंधित है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, किस भारतीय समुदाय ने भारत में पहला क्रिकेट क्लब स्थापित किया है? करंट का क्वेश्चन है, अगर पढ़ रहे होंगे तो सही जवाब देंगे। तो कौन किया है? तो पारसी समाज ने किया है। कौन सा किया है? पारसी समाज। अगला क्वेश्चन है, वाटर पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला 93 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, चौदह अंश रणनीति डैश से संबंधित है। किससे संबंधित है? तो ये नक्सलवाद से संबंधित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन 94 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्रह सौ सड़सठ में स्थापना भारत सरकार का परिचय प्राचीनतम विभाग है? कौन सा विभाग है भाई? तो ये भारतीय सर्वेक्षण। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, पंचानवे नंबर का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि क्या है। एयर इंडिया द्वारा दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा फ्लाइंग स्कूल किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो अमरावती में स्थापित किया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तीन जुलाई को नोमैडिक एलिफेंट अभ्यास कहाँ शुरू हुआ? तो कहाँ शुरू हुआ? तो ये मेघालय में शुरू हुआ। कहाँ शुरू हुआ? तो मेघालय में शुरू हुआ। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, ग्लोबल लिवोबिलिटी इंडेक्स 2024 के अनुसार रहने के लिए दुनिया का सबसे अच्छा शहर कौन सा है? रहने के लिए सबसे अच्छा शहर तो वियना है। कौन सा है? वियना है। सरकार के आधार वर्ष के संशो-, संशोधन के लिए 26 सदस्यीय समिति का गठन किया है। समिति का प्रमुख कौन है? तो ये समिति का प्रमुख कौन सा है? तो विश्वंत गोल गोल्डर है। कौन सा है? विश्वंत गोल्डर है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, ब्रिटेन की पहली महिला चांसलर ऑफ द एक्सचेकर कौन बनी है? तो कौन बनी है? रेचल रिव्स बनी है। कौन बनी है? रेचल रिव्स बनी है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं और लास्ट क्वेश्चन है इस टेस्ट सीरीज का। तो आईसीआईसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये जो किया जाएगा भारत और श्रीलंका में किया जाएगा। तो ये था आज का टेस्ट सीरीज जो कि समाप्त होता है। ऐसे ही वीडियो अगर पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, अगर कुछ सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।